यह जो सेशन है यह एक ऐसे काम के लिए है जिसको प्रिजर की उस साइब के गुस्ताव पसंग नहीं करते हैं जिनको आप विस्तिस्दम या मिस्तिक और के गुस्ताव सेब लिए यह एक इड़निक सेशन्ज होते हैं और यह जियालत तक खुलामा को ही सचते हैं मगर एक जो बनकिसमती की बात है वो यह हैं कि चुम्के इस वक तमाम न तमाम मजबी और इखलाकी इल्म जो है अपनी तरजिए अबल से खाली हो चुका है तो मजबूरन मुझे इस सेशन को तरजिए भी देना बढ़ रहा है और इन कमाम लोगों के लिए जो पुदा की रसाइए और शराफ चाहते हैं और जो लोग यह चाहते हैं कि वो जिदगी में अपनी तरजिए अबल को आसानी से पहुंचें उनके लिए ये एक क्वेश्चन आंसर का सेशन भी होगा बलकि बहतर यह है कि जिस किसम का तजस्थ और जिस किसम का सवाल अपने जहें के रहते हैं आप तूछ सकते हैं और उसी से हम आगाज करें इससे पहरे ये कहना बहुत जरूरी है कि जिस चीज़ को आप एक अमरे महार समझते हैं या जिस चीज़ को आप ये समझते हैं कि ये खयाल और खाब की दुनिया का मुश्किल तरीन सफर है वो दरसल एक इमतहाई नॉर्मल और इतदाल पसंदाना जिल्दगी का नाम है तसवफ दरसल मजब में एक आला तरीन अकलियत का नाम है क्योंकि मजब की इतदा निवाद रोजा और अवामर और नवाही से है और जो सक्स भी इन पर अमल करता है वो यकीनि इसलाम में भी दाखिल है और मुस्लमान भी है मगर जो लोग इस से बहुतर मकस्द के लिए जितोजहत करते हैं तो तमाम मजब पर एक बुन्यादी कुष्सिन वारिक होता है कि मजब किस लिए अगर हम ये कहें कि ये एक तहजीमी असरात के लिए है या किसी की सोशल सेटब में ये कोई तर्थीम सिखाता है तो ये गरत होगा इसलिए कि मजब उस वक्त भी गाय जहाँ जब इनसान तहजीमी दाए में नहीं था और उस वक्त की मजब में आगा और रसुल सल्दा अलिए सल्म तक आदम अलिए सल्म से लेकर आगा और रसुल तक शरीयतیں बज़ती लगे और एक आज कानून की सुर्थ में इनसान को जिर्दगी गुजारने का ड़्म सिखा जाता रहा मजब एक मक्सद मजब का हमेशा अब और आखर रहा और वो ये था कि जब भी किसी इनसान को अपने अंगरूने जाद तनहाईं और गम का एसास हुआ और उसने किसी बड़े आसर और बड़े महबद की दलाश की और उसने अल्लाह का सोचा तो मजब वाहिद रस्ता था जो उसे ख़दा तक रिये जा सकता है और आज भी मजब का वाहिद मखषब यह है कि जो शख्स भी अल्लाह को पहुचना चाहिए अल्लाह की शनाफ चाहिए अल्लाह के लिए किसी जज़बे को मحसूस करना चाहिए तो उसके लिए वाहिए रस्ता माज़खनी है और इसी अलिगी रस्ता सिर्फ इनसान की ये इसलिए बनाया जिया हो कि वो खुदा के बिरसाइब और शनाफ का हसिल करें जो पर दूसरे मसेले से हमें आज़ाई होती है कि आखर वो क्या जरीया है किस तरीके से इनसान की पास वो क्या फचलेटी है वो क्या सलाहियत है जिसकी वज़त से वो अपने अल्दा को पहचाब सकता है तो खुदा बने करीम ने एक बात को बिलकुल वाज़ करना है और ये बात उसमें गुरान हकीम में करी कि जब मैंने एक खसूसी आमालत सौपनी चाहिए जमीन और आस्मान को पहारों को लात जमानता अलस समावात वलाजब जिमारे फावागना याहमिनना फाश्वतन मिना वहमला हले इनसाद तो ये नह बद्धन नाज़्वार जो जिसकी बुन्याद में वो एड़वार्ट एक खडरा और एक खाः़ा रखा गया खडरा तो ये रखा गया कि इस नहमत के इस्तमार ना होने की वज़ा से आपको अजियत जाती और अज़ाव जहन्म से वास्ता है और अगर आप नहीं इस नहमत को अच्छी तरह इस्तमार किया तो खुदा वज़े करीम ने आपके लिए रोशनी चंड़त की बशारत को रहा और वो सिर्फ अख़ियोग्ना, इटना हले नैव स्भीरा, हमके इसान को अच्छी और विए रास्तेजी हिए इसलिए बसाहिए कि इम्मा शाकिरोग्वाद मा कतूलगा चाहों क добр हमारा उबंकार करे और चाहें को हमहें माने और जाने परवर्दिगार के नजदिक इनसान की पैदाइश का सिर्फ एक मकसद था और वो शनाफ अगर आप साथ और 25 बरस तक भी किसी मख़ब में जिन्दा रहने के बावजूद उस मख़ब की गद्व गायत को नहीं पहुचते उसके मतलिब को नहीं जाने और आपको यह पता नहीं कि यह मख़ब हमें कहां ले जानी की पोशश का नहाए और इसका मकसद क्या हो सकता है तो वो मख़ब बहर रिस्मो रिवाज बंके रहे जाए जाए यही सवाल आपसे अगर एक गएग मख़ब का इनसान देए कि अगर आपके रिस्प और वाज मझभी मौझूध हैं, तो हमारे भी रिस्प और वाज मझभी मौझूद हैं. अगर मुसिल्मान पार्जवर्ग की निमाज पढ़ता है तो एक क्रिस्टिन भी मैस वेस्पर्स में जम्हा होता है वो लोग भी अपनी इवादत की धंग रखें अब मस्ला ये पैदा होता है कि आगर वो लोग सचे क्यों नहीं हम लोग सचे क्यों कहवारे की कोशिश करती है हम उन्हें किस बात पर ये कहती हैं कि आप बलतो रहुं ठीक है तो एक ही रीजन समय आती है और वही जो अग्रामिया ने कहले से इर्शाद हुआ है कि अगर कोई मुझे चाहता है मेरा कुँछ चाहता है मेरी शनाफ चाहता है तो वा मैं याउ तगे वैर इसलाम ने लिए फाल यूक बलती है तो अगर इसलाम की सिवा किसी रस्ते पर चल की आया तो मैं कबूल नहीं है अगर मुझे क्रिस्चानिटी में भी खुदा मिलता हूँ बुदिज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज़्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्जज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज ऊसे ने हया जी खुदा है हो कुदा सब मजाहिक विरius भूर रहो हो और म्लता हो इसलाम से पहरे लिए भूमकन था कि क्रिस्टन को खुदा मिल रहता है की ओर इसलाम के बास पर भोलगार दिये एक कैड़ करे है कि आप इस रस्ते के सिवा आप आपको किसी की मत कर तस्यूद नहीं हो सकते हैं इसलिए कि मेरे नजदी मैंने पूरा इलग मुकम्ब नहीं है और एक प्रेस्ट जो है यह नहीं कि वो गलत है मतलब वो हाफ रिलिजन पर काई हाफ नकुरूज पर काई हाफ इंटेग्रिटी पर काई उसका इल्म जो है वो इतना मुकम्ब नहीं है कि खुदा वन्ने कुदूज की पूरी शक्सियत उसका उसकी नज़र उसकी अकामत का इहाथा कसा यह सिर्फ उस आयत से ही पदा लगता है कि अल्याव मातमतु लकुम जीवकुम वातमतु अल्यकुम नेमत अल्ला ने तमाम कर दी तो आप मुझे खुद बताए कि कौन पोस्ट ग्रैजुएशन के बाद मैट्रिट को पड़िटना चाहिए कौन एक पहितरी निल्म हासिद करने के बाद कम तर इल्म की शनाफ्त हास कि अल्यक्त करते हैं कि तमाँ तर लोगों से ये तवक्यों नहीं लगी जा सकती को इतनी रिसर्च और तहकी करेंगे खुदा के बारे में वो इतना सोचेंगे इतना जानने की कोशिश करेंगे अब लोगों के मिजार उनके उनकी कुवत जहन उनके अफ्काद हैं अलएदा अलएदा होती हैं कि तब खुदा का इंटरिस्ट पैदा होगा है वामन अराद अल्लाओ की कहिए पैदा होगा है वामन अराद आखिराद की कहिए पैदा होगा है तो फिर इससां जरूर वो जितों जहन करता है कि जो उसे बहतर से बहतर खयार मजब को ले की जाता है और ज इतनी आला तरीन उनकी शक्सियत थी कि पहसियत एक उस्ताद के उनों ने भी अपने आपको खुदा की रस्ते में हाई लिकिया और बावजूद इस बात के कुरान की दो आयात से जो हमें बड़ा साह हो वजाहत से पता लगता है कि जब परणन दिया इस तक जात का की जब परणन रर्दियार पर्माते हैं यदिया लार्दियान वि जटान की जरूर है और जां रहमत लार्दी की सुरत मैं है व समय रहा द्यान प्रणार से से पूशा जाए लिया रसुलिदावस में लोग जन्नत में कैसे दाखिल के जाएंगे, फरमाया अल्ला की रहमत के साथ, तो पूछा गया यासुला क्या आप भी, फरमाया हाँ मैं भी अल्ला की रहमत ही से दाखिल हूँ, अन्दाला की जिए उस उस्ताद मौजब का, कि रहमत अलिद आलमीन होने के बावजूद, इल् आप खुदा का वजूद है, वो अपने आप लिए नहीं कहलें, कि रहमत अलम तो मैं हूँ, रहमत अलम तो मैं हूँ, मैं आलमीन के लिए रहमत हूँ, आप मेरी वज़ा से जन्नत में लाओएं। ऐसे नहीं कहां, बलकि एक ऐसे अजीब उस्ताज की तरह, कि जो अपनी प पढ़ाना था, जो कुछ उन्होंने टीच करना था, वो खुदा की वाहदावियत और उसकी अबूदियत, और उसके कमाल इजन्न तो मकाम की तरफ इशारा करना था, कि जहां खुदा तरहा है, और वो उसकी बेनियास जात है, जो तमाम इंसानों से बाला एक ऐसी एकाई की हैसियत लगती है, जहां किसी इनसान का कोई वजूद हाई ने रहता है, और ये सबकर उन्होंने आप सब को काहिए करना था, वन्हा खुदा के नजदीक जो उनका मता है, बगार एक बहुत अच्छे चुदी के, के दो बातों की इतहा मुझे कभी नजद नहीं आई, एक त ऐसा तरीका है, ती इसके बुन्यादी कानूं में, जो शक्स भी खुदा के करीब तरीम जाना चाहिए, या उसका खुर्व चाहिए, उसके ती बुन्यादी असूर है, बदकिस्मती समझे कि तमाव तसम दौरे हादम में, कुछ ऐसी कहानियों का शिकार हो गया है, कि सादा तरीम इंसानी अप्रोच को इतना पेचीदा कर दिया जा है, मजभग की वाहिद गर्लोगायत के ऐसी पेचीदियों में उलचा दिया जा है, कि जहां इंसान खुदा को हुशूल नदर से बाहर कर चुका है, अपने मकसद से उसने उसे बाहर कर दिया, और यह सोच करके एक गुलंद बाला जास से विला कोई तालूग काई नहीं हो सकता, उसने मुकम्मल एराज बरत हुआ और खुदा को एक ऐसी दिगे बिखा दिया, कि बगवाल इक्वार के लिखा कि अर्श के रखा है, तुम्हें आवाइज, खुदा ही क्या है जो बन्लों से इक्तराज करें, अgomot इनसान से, हरी इनसान से अपनी शराफ्त न चाहने, हर इनसान से यह न चाहने वो उसे पहचा लें हर इनसान से अपनी महबद कलब लगगा रहा हो, तो आपकल ने यह सवार क्यों करें मन रखो का, जान की सावार किसी जहीन आदमी से पड़े लिखे से तो हो सदा है, लिखा हुआ क्वेस्टिन करे कि मन रबो का एक फाल फरोज से भी वही क्वेस्टिन करे एक नौकल पेशा से भी वही क्वेस्टिन करे एक बादशा से भी वही क्वेस्टिन करे एक जहारत माव से भी वही क्वेस्टिन करे कि मन रबो का तो पता रगता है कि खुदा ना इंसा ताफ हiam को पर कोई की और बखित नहीं है। तो हर इंसाल को अपनी जला अजार के डंड की श deeply हें शान को उसने यह वदीयark किया है कि वह किसी ना किसी तरीके से आपने खुदारि मेंगा है। और इसी कुष्टन नहीं को उन्ता है। इस सवार से कोई निजार मांदो जन हो कोई शक्सों पढ़ा हो अनपढ़ो उससे ये क्वेस्टन जरूर पूछा जाएगा कि तेरा रखाओ नहीं इसका फैसला करने के लिए जिद्दगी में एक बात बहुत जरूरी हुआ इतफाक से देखी कि तमाम बड़े सूफिया उस्तार जरूरी उन्होंने इसी सवार को मद्दे नदब रखकर ये तमाम जिद्धो जहिए कि अगर आप सत्तर बरस के हो गए आपके बस चॉइस कोई नहीं रहते हैं आपको कोई अंदखा भी आपकी बुनियादी जबलती खत्म हो जाता है आपकर बहुती की लज़त क्यों ही कुछ नहीं बचा जाता razor आपको न बताहिर के चन्दगी का मज़ा लगता है वो तीस चालिस बरस में इंतखाब है। जब आपकी जबलते जवान हैं। जब आप जिन्दगी की शहावाद को सामने रखे हुए हैं। जब आपको हर तरसे लालेच और हमस और फरेख नजर आ रहा हैं। अब उस वक्त आप ये फैसला करते हैं। कि हम खुदा को जाने ने हम उसे चुने हम उससे महबत रखें। हम उसे अपनी तरजीह अबल बनाएंगे। तो तब आप एक मिस्टिक हैं। एक मिस्टिक की बुन्यादी डेफिनिशन यही है। कि वो सही वक्त पर अपने इंतखाबात में तरजीह अबल का फैसला अल्ला के हक्ना करता है। इसके इलावा कोई निस्टिसिजम ने है। इसके बाद तसवुफ की वो काहिदे और कानूम जो बुन्यादी तोर पर इस वक्त राये हैं। वो तमाम के तमाम इसलिए गलत हैं। कि उनका वास्ता तसवुफ इल्म से नहीं है। परवर्दिगार के हां नजदीक सबसे बड़े रुटबे इल्म के रुटबे है। और जो तसवुफ इल्म से खाली है। जो तसवफ इंसान को तालीमि रुजानात नहीं रेती खुदा के बारे में जाननी का शौक नहीं रेती वो तसवफ नहीं है मेरी जहाना इसलिए कि परवर्दिगार ने तक्सीम जो है इबादात पे नहीं रखिए एक बड़ी आसान सी बार बला देती जिसके चाहता हूँ दर्जे बुलंद करता हूँ और हर इल्म वाले के उपर एक इल्म वाला है हर जानने वाले से बहतर एक जानने वाला है और तमाव तसवफ सेरे इल्मिया है एक थोड़े से रुटपा इल्मी से आगे बढ़ने का ना है इक बुनियाद से एक अन्जाम को पोहंचने का लाम इल्ब पासिल करने का लाम इल्म के बगार तुसव्ण को जानना चाहते हैं जो लोग भी इल्म के बगार की कोशिश करते हैं झि फिर उनकी ये उम्र भाजर होता है खुला की आरात इसारीक है यही है कि जिसे वो अपना इंदेना चाहंता है हदीस कुजसी है रसुल भूला ने एक को अपना इंदेना चाहता है उसकी आख उसके ऊपर खोल देता है जसने अपने नफ़स को पहचाना अपने रफ को पहचाना कि अपने आपको जानों और अपने लग को पहचानों अब एक बहुत बड़ा मसेला ही हो जाए कि ये तमाव तीन बड़े वसुन जो है दो प्यांबर हो एक विलायत कुबरा के मालिक एक खलीफा आल रामिक ये तमाव बत्वाद है ये एक इल्म की तरफ निशानद ही तरते हैं जो बड़किश्मती से जाहिरी ग्यादित में नहीं आता है यहीं बात तरशियर Jamsacji एक है किस्लेदु ही के संदत के गाथ कि इसfeldřे से खुदा मिलिएगा यह प्युक्त रूजरा यह नहीं कहा हुगो बात मिर्कुल लगफे क्रेज़ को पह्छाना उसने अपने लग', को पहिचाना spec can मेरी एक गत्त मुराद दें कि निवाज अरूज़ा की अहलियत तब हो वो इतदा है हर मौमिन की हर मुसिल्मान की इतदा के मुझार अंजाम कभी नसीद नहीं होता है बुन्याद की एंट के बलाए कभी उपर की दिवाद पीछान दें इससे सिरुव ये बुराद है ये तमाम इल्म जिसकी तरफ इशारा किया जाए ये दरून जात जोर और फिक्ट है इससाम के नफस जो है ये बार बार आपने लफस तो बहुत कसर से सुनौता वहम्मा मन खाफा मताम अरब बदाहिं नफसान रहवा अला ताला ने खुद भी कहा कि जिसमें मेरे सामने जो खड़ा होने से दराआ वो जरूर अपने नफस की ये हवा की मुखास्थ करता है अब मसला ये कि नफस है क्या तो पुराने जमाने में इसको एज़े पाकेज लिया गया एक लफस की हैसियत से लिया लिया इसको बाइख्लकेट ने गिया लिया इसको तकसीन ने गिया लिया मगर उसकी स्मघ्से हम एक ऐसे जमाने में जहां ये तबाम कहतियाद आनलाइज olhos हो रही है اور हुने को है और इस वड़ एक बहुत बड़ा इजुए वह अलूम नफस मेंसे इत्तदाई दर्जा रखता आ है जिसे आप नफस याद केड़ेगी हो और या साइकॉलजी केड़ेगी हो And beyond psychology, the human beings are also moving to parapsychology. जिसे माबादों नफस्यार है, तो इंसान के नफस दरशल कुल बुनियादी जविल्लतों का पैकेट है, जिसमें सबसे बुरानी और पहली जविल्लत जो है, हिस्से बका है, जिसे आप सर्वाइबल करते हैं, जिसकी दरफ बुरान इशारा करता है, कि उख़रतों नाफस उश्यों, कि किसी जान को हमने बुखीली से आदार ने की, तो जान्मेर तो बुखिल नहीं होता है, वो तो अपनी आदते काईज अगरे, वो चान आदा, खीला तो बुखले जान और पुरात है, साभाय बुरात है, कि कोई दीए ऐसा ऐसी बख्लूक नहीं है, जो हिस्से बका से आदार रखी गए, सवाई-शहीद के, सवाय शहीं की जो एक लम्हे में इस हिस्से बगा से निजात हासिल करता है और परवदियार के भर्माट भर्माट ले कि कोई हिस्से निजात हासिल ने करता जब तक कि मैं किसी को इससे आजाद न करूँ वाल्लाहु शकूलुन हली और वही एक ऐसा रख जो शुक्र करने वालों हली रखने वालों को बुखल जान से आजाब करता survival एक इंस्टिंक्ट ही नहीं है बलकि इसके साथ इसके सिंडॉर्मज है इसके प्धिट से हिस्से बका आगे बढ़कर बहुत छोटी छोटी हिस्सों माँ बढ़ जाती मकान बनाने कि रिस और लाइफ की इंसीकूरीट वच्शों की इंसीकूरीट मकाम, जिन्दग, तवाम तर हिसे मकाही की अब्तदान लेही इस थी जिस ने इसानी भाष्रे को आगे चलाए यही पुर हिस्थी जो इसान के कत्ल गालत का भी बाइस मनी जिसे हिसे बगात है मगर जब इसान एक दूसरे को बहुत बुरी तरह कत्ल करना था इन्सान एक दूसरे को से सही खत्म करने के दर पाये था तो इन्सानों की अबादिया बहुत कम हो बहुत कम हो अतार एक दिनों सान को मारने के लिए दस इंसान नहीं बेलते तो इंसान मना को एसास हजो कि अजर हम एसे ही चलते रहें ऐसे ही चलते रए तो फर तोॉक्त फ्रू झात फ्र olur कि एंसान म् खूंनер रोगशे लोगो तो फिर पर्म और्व लिखा इने एक कानून नहीं हिदायदा और यह वो पहला कानून है जिसमें इंसानी माशने दिन तरक्य की वाला कुम फिल किसास हयातु याउनिल अलबाविल अल्लकुम तरक्य। अहल अकल अगर गौर को तो किसास में जिन्दगी है। यह मत करो कि एक आद्मी भी खात्म फुरे माशने को कतल मत करो। बलके किसास को इस्तवार करो। आंग के बदले आंख, कान के बदले कान, नाथ के बदले आंख, एक आद्मी नी कतल भी है तो एक आद्मी को कतल करो। तो खुदाम देकी जिए बड़े बड़ी घंदाज में इस आईस से उबसुरत आई बहुत कम नदर आती है। कि एक जुबले में एक जहार बंदगर दिया। और इनसान की पूरी जिएगी के सफ़र को सबेट दिया। कि वलकुम फिलकिसास हयातु यहुले लबाविलालकुम गत्तकूम। एहलियातु किसास में जिए। और किसास ही से वाकियतन जिएगी चले है। और यह नहीं कि खुदा की हर्णानियत को सिर्फ साइंसी साबत करता है। बलकि आगे आगे आप किसी भी एक सापॉलिजस से पूछ ले। पहला कानी कौन सा बना है। तो आगे आपको बताये जाते। कि फस्ट लागिवर अफ दी। इस अर्थ इस प्रिंस हभुराभी अफ बैलोग। और प्रिंस हभुराभी ने। लेखे कितनी अजीक सिवात है। कि आपने पुरान हजीम में वो कानून तो पड़े होगे। आपको फिर हुरे वालाव तो मिलावते। वालुस मिलुंसा। और ये जो कान के कावानी नाट के इस सारे पड़े होगे। मगर हभुराभी के अपिड़ाफ तो आज लिख लेए। ये हुजूर के समाने में तो नहीं निकले थे। उन खंड रात पस तो कोई चीज निकले थी। कुई भी आइसन चीज निकली जो हजूर को पता होती। या कुरान शरीक में जो दर्ज है उसको पहिल से तो पता नहीं था। मगर ये कहा जाता है कि प्रिंस हमुराभी के जवाने में हदर्त इद्रीस अलाएस सलाथ वस्सलाम मौजूद थे। और उनुने इन कानूने के साथ को इस बादशाह भी बहुआ बड़ा अजीब बादशाह भूले रहा है। और इसको फस्सलाग बलाव्टिया थे। फस्सलाग बलाव्टिया थे। और उसके कत्मों पे यही कानूंद दर्ज है जो कुरान में अल्ला ताला ने जिका कि मैंने इन्सान की जिन्दगी और बका के लिए और इत्साफ के लिए और जिदगी को आगे बढ़ाने के लिए मैंने ये कानूंद दर्ज है। और ये एक इंस्टिंक का हाल है, एक इंस्टिंक था इनसान में इसके इलावा एक इस बाइस जबिलते मौजूद है अगर खाली जबिलते होती तो कोई नुक्सान की बात होती है अगर खाली जबिलते होती है मुझे पता है कि मुझे बूग की जबिलत मुझे मौजूद है मुझे पदर है कि एग्रेशन की जविलत मुझे में बहुत है मगर जब ये जविलते आपस में वर्क करते हैं अगर आप एक शेत्रज के मोहरे गिने तो 16-16-22 मोहरे होते हैं मगर कंप्यूटर इनकी चार एक बिलियन में गिलता और जिस इंसान के अंदर एक इस बाइस जविलते इंट्रिकेट वर्क में मस्रूफ होगी एक दूसरे के साथ मुझतरिका आवल गरामत में मस्रूफ हो तो क्या आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि उनकी पॉसिबिलिटीज फरेंग की कितनी होगी और एक इंसान में शाहिदी अहलियत नहीं है कि वो इस कम्पूटर पे मुकमल गल्वा हासिब कर सके और फरेंग नफस को मुकमल तोर पर समय सके इसके लिए हमें अडिशनल मदद मिले लिए और इस नफस के इस पैटरंग से बचने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही जाद कामा आती है और वो अल्ला की जाद जाएगी मगर अगर आप मदद में अल्ला को सामने ही रखेंगे उसको चाहने कि कोई खायश आपके दिल में नहीं होती है उसकी आरदू तक नहीं होती है और सिर्फ एक लोकल फार्वेट में एक सिस्टम में गायद रहकर आप अपनी जादेंगे और मरनी तक आपको कोई आइसा से खुदा आपके नसीर नहीं होता तो पिर अल्ला आपको क्या मज़ए जाए और अल्ला क्यों नहीं मिलता इसकी वज़ा बढ़ी साथा है कि वो टॉप प्रायरिटी है अकल और काइनाथ इंसानी शिओर की जिदगी की उसने अपने सिवा तवाद तवाद चीजों को इंसान के लिए जो कुछ उसने बढ़ाय उन तवाद तवाद चीजों को उसने सब कैटेगराइस करें माइनर इंट्रेस्ट कराद दिए चोटी लज़त और शहवाद कराद दूजयना लिन्ना से हुब शहवाद मिनननसाई वल्मरीः वल्कराति व्कंदत मिननज़द वर्फिजद वल्खैर मुसमवद वल्णाम वलहर्स जालिका मतावल हयाद दूज़ अब आप तो जी इन से कौन चीज़ बाहर रहे हैं और जी बच्चे माल, अस्बाब, स्टेटर्स, जिल्दी के तमाव मादाद वो तो इनको हुब शहवाद कराद है ये तो दिल्चस्पिया हैं वल्हयात दुन्या इल्ला वरू आसे परे मसमसा ये तो आपके तकवराद की जगाए हैं वब हलात दुन्या इल्ला करी मुक्तसर थोड़ी सी अब एक बिलिए लियर्ज अफ गेलेक्शन लाइफ का साथ बरस में कौन ऐसा जहीन आपनी है जो अर्बहा अरब की तरील जिल्दगी छोड़ कर एक मामूली से साथ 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 जिल्के ये सावना करता है और खुदा ने जहां भी जिल्दगी का तथक्रा की जाए उसको कम तर हैसियत से तीन अंदारों है वब हयात दुन्या इल्लाह वाल्लाह थोड़ी देर के लिए इंट्रेस्ट है या आपका खेर है तमाशा है वब हयात दुन्या इल्लाह कलीड इतना मुख्तसट केसे खुदा मी कलीड कह रहा है वब हयात दुन्या इल्लाह भूर्व priority fair Surprise जिल्दधी तमाम क्यों है ये आपके देला है तजस्सात तकवरात का विर इन तमाम आसेझनए आजा हाया का है जिल्दधी और दुनिया से जजर मौमिन और दुनिया मौमिन का गाइद खाना है चलिए आप इतनी सक्ती से ना मैसूस की दिए इतनी तेजी और तूली से मैसूस नगी दिए वागर यह कहा हैं अगल का तकाला है कि आप सारी जिन्दगी अपनी लेसर प्रायरिटी को दे दे और तूली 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 त आपने साथ मक्सूस करती है कि मेरे जिकर के मेरे तुम्हारे दिल्ला कोई इमिनाद नहीं हो क्या फिर आपको खुदा तो खलत समझते हैं लगता तो ऐसे है कि आप इमिनाद भी ढूंड रहे हैं और खुदा के बगार भी ढूंड रहे हैं इसका मत्रव यह है कि आपको यकीन है कि खुदा सही नहीं है क्योंकि खुदा तो पड़े जोर से क्या असूली बात क्या अलाव जिक्रिल्ला इकत्माई दुलू कि कि खबारा सुनो मेरी याद में बगार तो मैं जिक्रिक मिनाल हासिन नहीं होता और आप उसे दुल रहे हैं मामिलाती दुल रहे हैं अपने छोटे छोटे इंट्रेस्स से दूल रहे हैं तो इसका मत्रव बिलकुल वा रहे है कि आपको खुदा की हकालियत पर एतमार नहीं है यू डॉंट ट्रस्ट गाउड़ जैस्पाइट और अगर कोई शक्स खुदा की तरह जाता है तो तसावफ में सबसे बड़ी गलत रही इंसान को यह होगी कि परहब्स को खुदा कुछ पावर्स बार्टा करता करता सूफी को कुछ खुश्य तागटिज बार्टा करता इस दौा से जो होने वाले वाक्यात होना शुरू है परवजगार ने ऐसा कोई प्रॉमिस थे उससे तुस्से एक साधा सी वात थे कि अला इनला उल्या आल्ला है ला खौफ ना ला इहम ला हुदानी कि मेरे दोस्तों को बस एक प्रॉमिस मेरा जरूर है कि दो चीजें नही होगी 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 ह अगर इसमें आपको अल्लाइ यह वादा दे कि आए बंदगारे खुदा, अगर तुम मेरी तरफ पल्टो, मेरी तरफ आओ, तो मैं तुम मैं प्रॉमिस करता हूँ, यह कहां का इंसा है, कि अस्वाब दुनिया में से तो हर सबग को हम जज करते हैं, हर सबग की पैमाइस करते हर सबग को हम ट्राइग नए, खुदा को कभी हमने ट्राइग नए, वी नवर ट्राइग आओ, और जहां मैं एक तर खड़ा होती है, आप से कहरा होता है, कि अगर तुम अस्वाब से मुनकता भी हो गए हो, तो मैं माजूद हूँ, मुझे आजमाओ तुसे, मगर खुदा क इस कुद्रतِ इलाहिया को कोई निया आजमाता है, और आप मुसंसर अस्वाब में तक्या किये बैट, तो अज़रादे मुझे जब तक टॉम प्रायारिटी सेटल नहीं होती है, जब तक आपनी तर्जीह अफ़र सेटल नहीं होती है, कोई शक्स ये गुमाद नक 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 न अगर एक बिलियन मुसिल्मानों की प्रायारिटी ठीक नहीं है, तो वो एक बिलियन मुसिल्मानों को दर्फुरे इतना नहीं समझते हैं, अगर एक अलब मुसिल्मान सुबह शाह में बादत करें, मखब की तर्जीह अबल दरुस्त नहीं है, वो मजब को मजब तक रखते ह म्धभ को गुमधँ में बाद़ा है मजभ को स्कूल रफटोट इरियास दर्बन किया हूँ कोई कोई से पूश पूसके अ काौं बेहतर है दियुवर्टी मेंटी मेंटी एलि हरीस मेंटी कान बेहतर है मैं इसे एक बात कहता हूँ जो बात मैं मजब से तलब करता हूँ अज़े मुझे बास्टर एरिया अफ रिलिजन्स से नहीं बेंगी तो मैं तो किसी मसलब को इसलिए जाऊँगा कि खाइश तो मेरी वही है खाइश तो खुना की तलब है अजय मुझे ये एसास को कि मदभ बड़ी वसी फीड है मुझे इसके मताले में बड़ा वड़ लगी जा मुझे इसको समझने में बड़ा वड़ लगी जा तो मैं एक शाहए को इसलिए बढ़ता हूँ कि शायद ये मुझे उतना सा इल्म देए कि जल्दी से खुदा को पहुंच तो किसी स्कूल आफ़ थार्ट से मुराद यह नहीं थी कि वो स्कूल आफ़ था थे बनकी यह थे कि वो शायद किसी इंसान को ज्यादा आशान काम बहिदत से खुदा को ले जाते होंगे मगर जैसे अहलाव में मिश्र की टॉप तो एक ही होता है नीचे पहलाओ तो बड़ा है मैं दस लाग ग्युमर्णी या ब्रजिमी से तवक्रों नहीं रगता कि वो खुदा शना साथ मगर मैंने खुदा की शना तुछ से तलब उड़ा थे एकेडेमिक्स में नहीं मैं आगे बढ़ता जाओगा दस लाग नहीं पांच सही पांच नहीं एक लाग सही एक हाजार सही मगर कहीं तो टॉप पर इन स्कूल्स के एक ऐसा हुना शनास बैठा हो एक ऐसा शक्स बैठा हो कि जिसके करीब जाकि यह महसूस हो कि इससे सुरावे जिर्दा नहीं बिल सकता है सुरावे पर उने दिगाद नहीं कि यह वो शक्स है कि मुझे अल्लाग में लेठा है अगे वो टॉप भी खादीर है तो मुझे किसी स्कूल आफ ठाट से कोई दिखस्प नहीं मैं उस बड़े स्कूल का हिस्सा हूँ जिसे आप मुस्लिमान करते है एक बड़े दर्यावे मचली अच्छी भी हो सकती है और दूली भी हो सकती है सब एक ही बड़े दर्याव दर्याव है जब हम सब मुस्लिमान ही और हमारा भकसद अपर ठाट रायरी हो तो हमारे दर्याव कोई इखतलाप नहीं है कोई जहड़ा नहीं रहता इसलिए कि खुदा की तरफ से आते हुए कोई मुस्लिमान किसी मुस्लिमान को कतल नहीं करता खुझा की तरफ से आते होई कोई مسulमान की मुसिलमान की मुर्बजा भर लिए करता है की नारीड है उसके माल रसमाम पर वैसर के दिम यह यह खुदाव दे कर्यीम ही है जो दिलों में महभबत पied diye पर फ़ड़िगाँ ने फर्माया कि अगर आए मेरे महबब अगर तु सारी जमीन का माल खाच कर तो दो दिलों में महबब नहीं पहला दो आल्लाुमामा अopedिक मैमादर्ग, मैं। मैं। मैं हूँ, मैं दिलों में महबद डालताáveis। अलिक दिलों में महबद नहीं ही। तो इसका मत्ल arriv यह खुदा डाल भी ही। और खुदा इसलिए नहीं डाल भी लोग खुदा से तबज्जू और महबद मा emission है। और खुलाद मों क्या पर रही है कि आपके नावों पर लेता है। खुलाद मों क्या पुर्छी अल्ला तो वो है जो मसंसल अहल इक कुर को ताना देता है। क्वुसर्थार, कि अगर तुम्ती रखते ही तुम्मुझे जड़ूर कर जाज़ा अगर तुम्ती शॺुर इस्तावाल करे तो तुम् अपने आवाव अजदान के दीन प्र घामी नहीं क्या हो इंताना मुझरमान के लिये दूरुस्ट्टिम्ध क्या हम अपने आबाव अजदार के दीन पे काई भी क्या हम सिर्फ इस्लाम को एक चलती हुई लस्य की दरे भी ठाबे हुई क्या हमने कोई अपनी शौरी कावश से अपने जाती इखलास से अपने जो जो जल्बे से गुदा को चाहने की कोशिच करता है अगर वो अहले तकलीद उसे पसंद नहीं थी तो आबाव अजदार के दीन पे काई थे तो आप यकीन कीजिए कि अल्लह का इसाफ और रसूल नहीं बड़ता है वो इन मुस्मादों से भी उतना ही बेजार है कि जो बाज तकलीद इन मुस्मादों जो ये कोशिश ही नहीं करते है कि मजब की हर्दों गायत में समझ सकते है जो ये कोशिश ही नहीं करते है कि चार दिवालेों से हटकर एक वसी तर तसवर खुड़ा वेखोने ही कोशिश है तसवर दरसल नाम नहीं है ये एक चाहत का नाम है ये एक जज़वा है कि जो आपको कैद नी रखता है जो आपको लजात दुनिया के हिसास से निकालता है जो आपको खाहिशाब की मन्जल से आगे बढ़ता है और आपको वहतरी निशाद नहीं करता है तसवफ लिवास में नहीं है अंदार्स में नहीं है तसवफ ले किसी चीज में नहीं है तसवफ नयत में है और ख्यार हुआँ है तसवफ आपकी अपरोच में है आपकी तरजीह अफल के इंतखाव में और इसको अपरवदिगाल का कहना यह कि बावजू जिसके कि जहिने आप मुझे तरजिये अफल करार दें, मैं आपका काइल नहीं हो सकते। इसलिए कि महाब्बत का इंतहान कुछ हावर है, कि यादस मखैर आप हमें यादाते। जब तक आप अरदिगार को काइल नहीं करते हैं, कि हमें आपसे इतनी महाब्बत हैं, कि सुम्हों मसा हम आपको याद करते हैं, तो खुदा को याद से बड़ी दिल्चस्प है, वो कहता है, जैसे तुम महाब्बत का सिर्फ एक इंतहान रखते हों, कि अगर आप तरहां मैठे हों, तो उसको ही याद करते हों, जिससे महाब्बत जयाता है, तो मुझे भी ऐसे या जयाता है, तो खुदा करते हों, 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 तो खुदा करते मुझे ज्यादा माहबद है And this is what is demand is एक रसुल लाज़ श्रम का इशाद है कि खुदा सब महबद करने वारों से ज्यादा जालिस है अजर आप उसके सामने ही दूसरी महबदों को ज्यादा वक्त देंगे तो अलामिया को तो आपकी तकलीद नहीं चाहिए उठना बैचना तो नहीं चाहिए वो सिर्फ आपकी ट्रैक्टिकल ट्रैक्टिसिस पे नहीं जाएगे उसको आपकी नियत और खुलूस चाहिए तो हदीस से रसूल सब्सक्राइब मुस्लिम की आखरी अहदीस में हदीस है कि क्यावरत के दिन बहुत सारे लोग बहुत सारे डेट लोग बहुत सारे घुत्त की लोगों को जनत में ले जाया जा रहा हुगा तो परवदिगार फरमाएंगे हैं कि इनको जहन्नों में भैंको तो मलाइका आर्ज करेंगे कि परवदिगार पी ये को हादिशा है अजीब बात है हम तो इनके नावाय आवाल की लेकियां लिखकर शर्क घर्बन हमारे कावस खत्म हो गए और आप फर्मा रहें कि इनको जानूँगा मैं लोग फर्माया मेरा और मेरे बंदों का एक मामिला है जिसे मैं ही जानता है और वो इखलास है मुझे अच्छी तरह बता है कि कोई फेल क्यों का तो तस्वफ में एक कानूँ मैं आपने सुना वगरा कि कौन फेल मैं अंतजात नहीं चाहें तस्वफ इसके काईल नहीं है इस से ज़रा आगे बढ़ने की काईल कि कौन फेल और फिक्र मैं अंतजात नहीं भाजब करना, हाजि करना, इبादां करना, खैर खराग करना. ये सब शाथाननेंचेल के लिए भी हो सकता है, अबी जात को उलादर करने के लिए भी हो सकता है, जिनदगी मे एक नेक आणमी की रिपोटेशन हासिद ने भी हो सकता है, किसी दूसरे mental is put as a type हो सकता है, इसलिए एक तसवफ जो है दो की में तीन की हाँ वाहं की मत कौल की फेल की फिकर की और यकीन जाए कि परवर्दिगार आपसे बहुत सारी देखियां तलब ही नहीं करते हैं वो तो तहने से आपको छूट देता है वो तो कहता हैं मुकंदस आप बहुदी नहीं तक तुसकी तलाश भी नहीं करो फ़ला तुझा को अपने आपको मत पातबास कहो अपने आपको मैं तुम्हे उस वक्त से जाता हूँ जब मैंने तुम्हे जमीन के पेटें रखा और उस जाता हूँ जब मैंने तुम्हे माओं के पेटें रखा तो हम गौर दो कीजिए कि परणदिगार इसमें दो मुक्तलिफ औरीजिन्स अफ यूमन इस की तरह इशारा करता हूँ एक ती फस्ट औरीजिन अज़े हुमन रेस एक सगिंड औरीजिन अज़े हुमन बिक दो औरी यह ऐसी है जाए हम कहते हैं कोई पाकमाजी का दावा पर रेक्षित को कहते हैं मैंखूब चलता हूँ यह क्या चीज़ है तो अल्ला भी इससे बहुत पहले आपको कह चुके हैं कि कोई तकदुस का दावा ना करना हूँ इसलिए उन्हों ने वह नहीं पर्माया तकदुस म इसलिए नियुक्त है तौं मेरे मजल कैसे ताहरा बन गया है तो हम इसलिए तो अन्हों की जगात नहीं इन से बीड़ना वडता है तो normally you keep the best of the name जो आपके नज़री बहुत अच्छा नाम और फिर मुसीबत आपको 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 और समय की आए उसके मरक समभाए कि बंदगी वाले नाम मुझे बड़े पसा अबदुल्ला और आपका रह्मान बड़े पसा तो कोशिश की दिये कि अपने बचो हुएं बेहनों बाइनों हैं ऐसे नाम रखें जिससे तका दूस्ण अटक तक वाले इसलिए कि पर अवदिगार कहते हैं इस तन बुल्कभार वहुत हुए वालियस्मा इल्लल्दमा इल्ल्ल लामा इल्ल्ल्दमा वै तुम लोग जरूर अगर तरह इतना काम कर दो कि बड़ बड़ी गुनाह से बढ़ जाओ, तो छोटों में तो तुम्हें ठेर नहीं है, लेकर आला में रिलाक्सेशन किती हुआ है, कि छोटों बार तो तुम ठेरो गई, लाग कहते हैं वकफे को, ठेराओ को, कि कुछ चीजों पर तुम ठेरो गई, लोग पुछते हैं असहारों में और हमने फर्क क्या है, अगर आप सच पूछे ना, तो बुन्यानी फर्क ठेराओ का है, इसलाओ का फर्क है, हम लोग सवारिश्टी जाएं कि वो तो इतने अजुकेटेड नहीं थे, कोई हावर्ड और अक्सवर्ड की यूनिवर्सिक्या भी नहीं थी, शीने साथे से बनिया हैं, तो ठेरते नहीं थे, शराब की ममाने थाई तो ठेरे नहीं, आप सच पूछिए, तो मैंने कई रफ़ा कंपेर किया, कि अशाब रसुल में और मैं बाकी में मुझ में क्या पार्दा, तो आप यकीन जाएं कि मैं उनसे एक सार पीछे हूँ, एक सार, मैंने अक् उस ठेराओं से मैं लेट गुदरता हूँ, इसलिए कि मिरी प्रायरिटी की सेंसित्री वाज़िक है, मैं बावजूद महतरी कोशच के, एक बामूली से सहाबी का दी, और एमान हासल नहीं का सका, जहां वो अपनी पुखता तरी रादत, वो एक लबहे मैंने तोड़के पह और इसके बावजूद अगर असहाब रिसूल की प्रायरिटी इतनी क्लियर थी, इतनी वाज़ थी, और उनकी रज़त इतनी तेज़ थी, इतनी साथ थी, कि खुराओं दे करीम ने अगर उनको कुरूजबा कि राद, और वो वाहिद लोग कि जिनको जिनको जिनकी में रादी होने के, असहाब रिसूल को तीन हदार की तादा, यह दुबारा तो नहीं होने का, यह दुबारा नहीं होने का, किताब तो अब दुबारा नाज़ने होने का, पर अब दुबारा आने के नहीं, और इसलिए यह किसी को क्रेड़ नहीं मिल सकते, कि अल्ला इस से अबाब किये, खुदा रेका इनों ने जिनों ने द्रह्त के नीचे तेरे हाट दुआ बैट की, इनों ने मेरे हाथ में बैट की, खुदा रेका इनको बशार तोबिये तो जन्नती दास चाले, क्यों चाल रहे हैं? कि अबाब में बशीर तर्श किबलाते हैं, मस्यद कबा में लोग निमाज के लिए करें, आवाज देते हैं कि किबला बदल गाए हो रसुल अलाव ने कवाबा की तरफ निमाज पर ख़़ए, ख़़ए ख़़ए लोग को बदल देते हैं, कोई तवक्वप ने फर्माए, ये ये वो लोग थे जिनको कहागया, आसभा मुबश्रामत, आश्रा मुबश्रामत, के इनोंने देर ही लेगा दे, सिर्फ आवाज वाई में रसुल अलाव ने किबला कावे को रूद कर दिया, तो वही ख़़ए-ख़ए उनने कावे को रूद कर दिया, उनकी रजत में, उनक आश्रामाद रसुल के बानने में, उनकी तरजीह अवल की इस्टैबलिश्मेंट में, इतनी सुरत थे, कि मैं पहतरी पढ़ाई लिखाई की हुआ है, ये खुदा पहतर जानता है कि मैं इनकसाव ने कर रहा, सच कह रहा हूँ, कि मुझे बड़ा वक्त लगता है, बड़ा उससे साल साल भर लगता है, और तब कहीं जाता है, मैं उसके वेस्टेजिज़ अपने बाते से लिकाता हूँ, तो जाहर है कि उनका और हमारा मुकादा है, लगत इतने बहुतरी लोगों का अंदाज क्या था, वो अंदाज जिन्दर ही क्या था, एक असूल जो अल्ला के र वो इल्म का बुन्यादी असूल है, और वो असूल ये है, कि जिसका इल्म जितना बढ़ता है, वो उतना मुतदिर शांस होता है, आप देख लिए, कि मौजज़ा किसी को बड़ा साल भी करता है, हदूत इसाल आले सलातु असलाम पैदा मौज़ज़े से हो, वफात क्या है रत अंगेज वाकियात ना उन्होंने दिखाए होंगे, उन लोगों को जो उन्ते शुबा कर देख लिए, मगरे इतने साले करिश्मा इकुद्रत दिखाने के बावदूर, बहुज़ाद दिखाने के बावदूर, मसीह नासरी तो है, जालू दर कहे रहा है, और तमा कारी कर लाका, कभी इस तरी के से, कभी उस थरी के से, मगर फिन उसने ऐसाूल अगे बावद करे затा, के बोजरा कग दिखाने को, अब मैं कानूं निनको बद्बाक कार ने, इनसान तो यह चलता चलता, बिनल दियर से तू बिलियर दियर से इस इंसान मालूँ है जमीन पर मगर दो बिलेंगेर से उसने इंस्टिंक्टिव जिन्दगी गुजा लिए तो कल मैं हदीस पर रहा था कि हज़रत आदम अले सलातु असलाम ने कहा जब शफाद की बात की गई तो उन्हें कहा कि भाई मैं शफाद के कादिन नहीं हूँ मैंने गुना किया हुआ है मुझे गुना के हुदूर शर्मा की है लू के पास जाओ वो पहला रसूल है जो नसले इसान को भेजा रहे है इसका मतलब यह है कि वो पीरिड और वो टायम जो पहले इसान पे गुज़रा है वो एक ऐसा तभी जबिली दौर है कि जिसमें उसकी मेंट्री बेचुरिटी इसकाबिल नहीं थी तो वो कोई भी मैसेज को भूल भी बाई पास और पहरा रसूल जो नसले इसान को भेजा गया जो मैसेज और रसालत के साथ बेजा रहे है यह नहीं कि नभी ने थी पायंबर सा रहे थे मगर जो मैसेज के साथ बेढ़ेगे वो हदरते दौ अलाइस सब्सक्राइब और वहां से वाश्रा तो है एक लविंग की कपैसिटी में आगे मगर अभी भी जबिली ताकुल कर दाओर था और इतने तेस्थ हैं कि ये कौम बार बार हाग कानूने खुदावत को जबिली की तरफ पर्का लिए जैसे यहां में सब्सक्रावाद है कि खुदाने का हफते को मचिल्या नी पकड़ी उननका नए नहीं दरसल मतलब लिए है क इस तालाव से नी पकड़ी तो छोटो छोटी नालिया निकाल दी एंडे में एकुट एफर्ट टु डॉज गाट गॉट गॉट तो अल्ला ने पूरी पूरी कोशच की डॉज दे ते कि अल्दी आपको तालाव से थोड़ी पकड़ रहे हैं हम तो नालियों में खुद ही च कि मैंनी इनके साथ वो करूगा वाला कद अल्यू लजीन ना तदो मिनकुं फिस सब्त फकुल्ना रहूं कुम किराबकुं खासें कि तुम लोगों में Stitch मदर आद एक दुसरे की तकलीब कर This conference है अपने ऐस सब्सकी सब्सक्राइब अविडिया कि यहीं मदरों की खासमाने तो ब मजा करते हैं अल्दा के साथ कभी कभी अल्दा भी इन से मजा करते हैं और यगों तो उस्तों के आदियों यादों और इनको गहरी अनेरों में भटकने की लिए छोड़ देता है तो हुदूर गिरावी मरतबत तक पूरा आयर वाया है और पूरा इल्म जो है हमेशा देखना यह होता है किस कंटेनर पे उतरा तो कंटेनर जात गिरावी रसुल्ला से लगए और बेहतरी एतदाव बेहतरी इन बेहतरी एतदाव तो हमेशा हजूर गिरावी मरतबत के इरिशाने गिरावी यह आठ हदीसे हैं उपर गिरावी मुस्लिम की बुखारी की के एतदाव इफ्तियार करो और अगर कम्बर एतदाव ना हो सके तो उसके करीम तरीम जाओ तो वह बाहर जाओ हस्तिय मुबारिका है जिनोंने हमेशा जीम समझा है कि एतदाव फिक्सिटी नहीं है एतदाव फिक्सिटी नहीं है फिक्स नहीं होता ये एडिया है उस एरिये से बाहर जाओगे तो गाहर मुटदिर हो जाओ उस एए कि अंदर आप मुकंबल एतदाव एतदाव मुकंबल नहीं है इस नहीं होताव मुकंबल नहीं होताव तो दूसरा कारून जो है कशाओब का जिक्र के बार एतदान है तो फिर अल्ला आपका और आप अल्दाए कर्जी है अपर खुदा जिक्र जो है बाज लोग कंशूज करने बाज लोगों ने कहा हमारे बटकिस टोलमाज रहे एकिडेमिक्स वाज रहे वो जादे तक जो है निमाज को और पुराद को देदे रहे और करते हैं ये जिक्र है इसमें कोई शक्र ने कि ये जिक्र है आके में सलात अले जिक्र निमाज काएं करो मेरे जिक्र के लिए हम ने इस जिक्र को नाजिल किया मगें एक कुराणी आएंट में अल्य जिक्र को अलाइदा कर दो फर्माय कुथलु माखुया इले जिक्र किताब यहां कुराण का अलेदा जिक्र लिया और मैं किताब की तिलावत करो इसमें आरामर और नहीं को पड़ो और निमास काएं करो इनस्वादा तनहा इल्वाह साइवाल मुनकर यह तुम्हें फुर्ष और मुनकर से रोक लेगी मगर हमारी याद बहुत बड़ी बात है बहुत बड़ी बात है फिर इस जिक्र को तुबारा पैटन से जुदा कर दिया और कहां फजकुनुल्लाह कयाम वकुदू वाला जरूबे कि खड़े याद करो, बैठे करो, करवटो के बल करो, मुझे इससे कोई बड़ी चहार आएमा मुत्तफिक है तबाव कुलमा एदी मुत्तफिक है कि जिक्र पे वुदू की, बेवुदू की कोई कहते है कर रिज्जि मस्लिम है बाव जरावत में, अमुलमुमेल आश्या इस-चिदीका से पूछा जा बाव जरावत को कि क्या इस आलम में रसुल्बू नास्यूल्स भिज्क्र फरमाया करते हैं वहर हाल ने हुदा कर जिक्र किया करते है तो मुझा अपना ख्यार यह है को याद कर सकते हैं और प्रवेटिगार तौफी गिले मैं जो बुन्याजी बात आप से कहीं जी कहती है आप तो एनी क्वेस्टन करूदी नहीं कि वो मजभ से ज्यादा मतालग है अज़े थोड़ा सा गायत मतालग है तो ठीक है वो कैफियात जहन पर है या कल पर है कोई ऐसा सुथा जो आपको अपनी पेचे की में पुट लाखी हो, you can always ask किया है ? किसी भी कीबाच पर सिरफ ऐसे इड़ेंटे किया सकता है यह मरता है यह बिलगुल मौन फाउड के कावगले में यह कंभात कि अईड़केट किया जा सकता है महजब किया जा सकता है इसलिए इसी को बहसर करने के बाद हम काबले नाखिलाए जन्ट करें और अल्ला ने फर्माग गया आयद आहल नफसल मुतमेना इस जही लाएब करासियत अपने इसी को मुखाज़ वह के कहा कि ये आगे बढ़कर जन्ट में डाखिल होता है ये सकती से कायल नहीं होता है क्योंकि रिप्रेशन की फिलोसिफी अब अर्टिमेट्री राज़ होता है अल्बत तक दो चीजे नफस के बारे में बहुत जरूरी है एक तो इल्म की ये आगए ही ये खराबी क्या दा इसकी नेगेटिविटी का इल्म होना चाहिए ये पता होना चाहिए कि ये कहां डमिच कर दढ रहिंख ज और बूसरे इसका इलाज है तस्मेर जिकर जैसे श्र collecting जिकर सर्वारिगाण में नफिपाया कि इस ने उसका इरादा किया उसका इलादा तो ये सारी कैफियत गुले गई तो अज़ित यूसफ अलाए सलाए से एक इशारा कुछा है माउबनी और नफस इनन नफस अलाम पारतम बश्यों इल्लाहा राहम अलाए के नफसे कौन बरे हैं ये तो हमेशा बुराए का हुक्म देता है हाँ अगर अल्ला रह्म करे तो साथ होने एक जिक्र का करिवा दिलावत किया जिसे पता चलता है कि प्याबन अलाए सलाए सलाए को ये इल्म था कि अगर नफस का फरेव करा हुए